ब्रेक के बाद खबर मिर्जापुर से जहां पर राजा भाया की पार्टी ने समाजवादी पार्टी को समर्थन दिया है जन सक्ता दल ने स्पी को समर्थन दिया है जन सक्ता दल के इस जिलाध्यक्ष ने समर्थन पत्र सौंप दिया है एस अफिस पहुंचकर ये समर्थन पत्र सौपा गया, राजा भाया अनुप्रिया पटेल के बयान के बाद सियासत बदल गई, खुलकर राजा भाया समाजवादी पार्टी के समर्थन में आ गए हैं तो बड़ी खबर इस वक्त मिर्जापुर से अनुप्रिया पटेल जो की सांसद है और मौझूदा वक्त में NDA की उमिद्वार भी हैं, उन्होंने राजा वाली एक का, राजा वाला एक बयान दिया था और उस बयान के बाद जनसत्ता पार्टी के साथ ऐसी तलकी बड़ी, राजा भाया के साथ ऐसी तलकी बड़ी कि उन्होंने समाजवादी पार्टी के समर्थन का एलान कर दिया और अब ये समर्थन पत्र भी S.P. को सौंप दिया गया है, जनसत्ता दल की ओर से, S.P. को समर् पर पार्टी के ओफीशल लेटर हड़ पर ये चिठी समर्थन लिख करके स्पी को सौप गया है सुमित हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ मौझूद है सुमित अब तो समर्थन का भी एलान के साथ समर्थन पत्र भी सौप दिया गया मिर्जापूर के सियासत पर क्या असर कितना असर कि दिल्कुल आपको बता दे कि अंपिया पटेल ने प्रताब गार में एक बयान दिया था जिसके बयान के बाद से नाराजजी चल लाई ती राजा बैजया को और उसके बाद यहां के समर्थ कर नाराज के राजजके पॉट्श को नाराज से तो यहां पर मिर्जपुर में देखा जाए तो दो दिगज़ नेता का भी अपना प्रभाव जो फिक गया है राष्टी महमंत्री है वो अरुन सिंग है जो मिर्जपुर के राने वाले है उनकी अपनी चवई है और वह बीजपी कि राष्टी महमंत्री अरुड स्पीं जो ठागुर बोट बैंक है उनके बड़े करीब बोट बैंक है दूसरा यहां पर जो पुरू में कभी बाहु बली कहे जाते थे अगर जाए कि राजा भाहिया को नाराज होने से पुरा जो यह बोट बैंक है वो एक तरफा हो सकता है या अन्प्रिया पटेल से नाराज हो सकता है तो यह बिल्कुल मिर्जापन में संभाव नहीं दिखाई दे रहा है यानि बहुत जादा अंतर आप फिलहाल नहीं देख रहे हैं सो मिद्धनिवाद इस वक्त पूरी जानकारी देने के लिए रगुराज प्रताप सेंग यानि कि राजा भाईया उनकी ओर से समर्थन दे दिया गया है समाजवादी पार्टी की कैंडिडेट को यहां मिर्जापुर से अदल S की सांसत अनुप्रिया पटेल उमिद्वार हैं जो कि NDA उमिद्वार हैं और समर्थन भले ही समाजवादी पार्टी को दे दिया गया है लेकिन जैसा कि मारे सहयोगी बता रहे हैं कि इसका बहुत जादा असर होता रिजल्ट पर नहीं दिख रहा है